बल्कम बैक समाचार मागरवाद केरिए EVM नी विश्वस नियता पर उठेला सावालो ना जबाब माँ इलेक्षन कमिशन EVM चेलेंज करवा तैयार शे औने आ EVM ने लईने इलेक्षन कमिशन ने डिली माँ डेमोस्ट्रेशन पण आप्यो शे विजनान भवन माँ EVM पेपर ट्राइल मशिन नो डेमो आप्यो शे विपक्षी पार्टी वा आख्शेप पर होतो कि EVM मशिन ने साथे चेडा करवा मा आवे हता जना पच्छी इलेक्षन कमिशन ने आज डेमो आप्यो शे अगार्टी विजन पर्टी अटिकल पर्तिस शिरेग्यों विजने स्पर्टीश नें से थ Neil Selbst को विजिनान प्रीमा झते। प्रश्टलिकल compare A जैसे आपको मालूम है के चुनाव आयोग ने पाँच राज्यों के चुनाव की घोष्णा होने के बाद से विश्चित प्रेस रिलीजे जारी करी हैं जिनमें 16 मार्च की हमारी प्रेस नोट और भिंड और धौलपुर से संबंदित जो घटनाई हुई है उसका प्रेस नोट हम लोगों ने 7 अपैल को और 11 अपैल को जारी किया है इस मौके पर आयोग की ओर से ये बताना अवश्चित है कि भिंड के बाई लेक्शन के समय पर एक गलत भ्रांती फेलाई गई थी कि बैलेट यूनिट पर किसी भी बटन को दबाने से केवल एक ही पार्टी का सिंबल सामने आ रहा था और केवल उसी की सिलिप प्रिंट हो रही थी कमिशन ने इस पूरे घटना की जाच कराई है और कमिशन ने कंट्रोल यूनिट से की मेमोरी से डेटा भी निकाला है का डेमोंस्टेशन 31 मार्च को हो रहा था उस समय केवल चार बटन दबाए गए थे डेमो के दोरान और प्रती एक बटन दबाने पर अलग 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 सिलिप्स जनरेट हो रही थी इस प्रकार से ये भिंट की घटना के बारे में गलत खांती फिलाए गई हो पूर्ट या गलत थी इस प्रकार से ये भिंट की घटना के बारे में गलत खांती फिलाए गई हो पूर्ट या गलत थी The Commission had also circulated a status paper on 12th May to all political parties and it is available on our website also for the information and awareness Now, certain complaints of alleged tempering of EVMs during the recently held municipal elections in Maharashtra and other places were also received and these complaints generated certain wrong perception about the electronic voting machines of the Commission and we noted that confusion exists in the mind of people about the jurisdiction of the Election Commission of India and therefore on this occasion we would like to clarify once again that the Election Commission of India is not responsible for conduct of local body elections and consequently about various protocols and procedures adopted by them Elections to local bodies, both urban and rural, are conducted by separate constitutional authorities like State Election Commission set up under Article 243 of the Constitution In this regard, you can tell us that in Maharashtra elections, which was held in Rishthani Nikai के उसके बारे में कुछ शिकायते उनके यहां प्राप्त हुई थी जिनमें एक खास शिकायती थी कि किसी अमुक अभियरती को जीरो वोट मिला है इस बारे में State Election Commission महारास्ता ने बहुत विस्तार से जाच करी है और इस घटना को पूर्टिया गलत पाया है और उन्होंने यह पाया है कि उस अमुक कैंडिडेट को वोट मिले हैं जिनकी टोटल संख्या 44 भी है